चलि दोस्तो इस class में हम देखेंगे budget control मतलब budget का option होता है उसका use हम लोग क्यू करते हैं देखिए दोस्तो budget का option हम लोग इसले use करते हैं जैसे कि हम लोग budget set कर देते किसी भी चीज में कि इस मेहने तक हम इस पर इतना रुप्य खर्चा करेंगे तो last में क्या होता है फिर हम लोग चेक करते हैं कि वो जो हमारा budget हम लोग सेट किये थे उसे ज्यादा खर्चा हुआ है कि उससे कम खर्चा हुआ है ठीक है तो दोस्तो budget option को enable करने के लिए पहले आपको f11 दबाना पड़ेगा उसके बाद accounting features में जाना पड़ेगा और उसके बा जब आप account info में जाएंगे तो देखिए एक नया option अज़र आएगा बजट का आप यहां जाईएगा उसके बाद trade option आएगा यहां पर प्रेट करिएगा मैं यहां पर office के लिए budget सेट करने जा रहा हूँ उसके बाद trade में सेट करता हूँ एक चार दो हजार सोला से एक पांच दो हजार सोला तकर यहां पर मैं ग्रूप भी अपसेट कर सकते हैं लेजर भी अपसेट कर सकते हैं मैं यहां पर लेजर का नाम में देता हूँ office expenses अच्छे दोस्तों office expenses का लेजर मैंने बना कर रखता है तो मैं यहां पर direct office expenses का जो लेजर है उसको ले लेता हूँ उसके बाद देखिए यहां पर closing balance यहां पर मैं इसको सेट कर देता हूँ कि मैं चाहता हूँ कि सिर्फ office expenses में 5000 तक ही सर्ट जाओ one month का ही एंठर आगे भी सीक्षरा से आप Environment कि सरुद्फर में पर सेक्टेष और दूस्तों paid up एक सार्फ मेन गार सकते हैं 6 मेन घठ क्षर कर सकते हैं 3 मेन गार सकते वह आप से उपर है उसके बाद चलिए यहां पर मैं कुछ इंट्री पास करता हूँ payment richer मेरा जा घाता हूँ और office expenses में 1 तारिक को मैं 2000 रुपया मान लीज़े मैं खर्चा कर रहा हूँ उसके बाद फिर मैं 2 तारिक को जाता हूँ और office expenses में मान लीज़े 4000 मैं खर्चा कर रहा हूँ अब देखिए अब एक हजार ज्यादा खर्चा हो गया हमारा है तो अब हम इसको देखने के लिए कहा जाएंगे हम लोग जाएंगे डिस्प्ले में एकॉर्ण बुक में और उसके बार एकॉर्ण बुक में जाने के बार में यहां ग्रूप समझी आता है इस ऑप्शन में करेंगे और उसके बाद देखिए यहां पर बज़ेंस का ऑप्शन आएगा यहां क्लिक कर लिए पिर देखिए यहां लिश्ट ऑफ दा बजट जैसे हम लोग ऑफिस के लिए बनाते हैं अगर और और भी कुछ लेजर का बजट अगर सेट किये रहते हैं तो यहां पर लिश इसका जो सेट किया था वह आपका पाथ हजार था बट एक्च्वल में जो अफिस का हम लोगों ने जो बज़ेट सेट किया था ठीक है और यहां पर देखिए दिखा रहा है जो एक्च्वल खर्चा हुआ कि इतना हुआ छे हजार दैट मिन बीस परसेंट जो है एक्स्टा खर्चा हुआ हजार रुपया वह यहां को डिश्क्यों करें दोस्तों इस तरकार से आप देख सकते कि आपने जो बज़ेट सेट किया उसके मताबिक आपका जो जा रहा है खर्चा कि उससे ज़्यादा खर्चा हो रहा या उससे कम खर्चा हो रहा उन चीजों के लिए यह का प्रियोग हम लोग करते हैं ठीके दोस्तों आप तो नेक्स्ट क्लास से सिर्भाट करते हैं